नमस्कार दोस्तों, मैं हूं S.P.Singh और आप देख रहे हैं Smarter EveryDay. My dear friends, जैसा कि आप सभी को पता है कि मैं B.Ed 2nd Year कानपुर यूनिवर्सिटी का जो ऑब्जेक्टिव एग्जाम होने वाला है उसकी कंप्लीट प्रिपरेशन करवा रहा हूँ वीडियोस के माध्यम से प्लस, अ, पीडीएफ्स के माध्यम से। और एक बात तो ये भी बतानी है कि कुछ कॉलेज वाले मेरी पीडीएफ से लेकर के अपने स्टूडेंट्स को प्रोवाइड करा रहे हैं। आज पाँच छः स्टूडेंट्स ने मुझे अपना स्क्रीनशॉट भेजा है, उन्होंने कहा है कि सर हमारे कॉलेज वाले ये पीडीएफ हमें दे रहे हैं पढ़ने के लिए। तो my dear friends, ये नहीं समझ में आ रहा है कि ये कॉलेज वाले होकर के और अपना कंटेंट ना दे करके हमारा कंटेंट लेकर के हमसे और फिर प्रो-, क्योंकि मुझे क्या पता कौन क्या है कहाँ से, बस आप डायरेक्ट आप लोगों के कॉल मैसेज आते हैं, हमको तो पीडीएफ प्रोवाइड करानी है, तो जो स्टूडेंट्स पेड हैं उनको हम पीडीएफ प्रोवाइड करा रहे हैं। तो अब वो लोग क्या कर रहे हैं कि हमसे पीडीएफ लेकर के अपने स्टूडेंट्स को अपने कॉलेज ग्रुप में शेयर कर रहे हैं और अपने स्टूडेंट्स तक पहुंचा रहे हैं। ठीक है, कोई बात नहीं है, मेरे लिए भी, अ, मैं इसको क्या समझूं, मैं भी यही समझता हूँ कि ठीक है, मेरे लिए गर्व की बात है कि कम से कम कॉलेज वाले अपने स्टूडेंट्स को मेरी पीडीएफ प्रोवाइड करा रहे हैं पढ़ने के लिए। उनसे ये भी कह रहे हैं कि कंप्लीट जो है इसमें मैटर है, कोई दिक्कत नहीं, आप पढ़ते रहिए। तो ठीक है, कोई बात नहीं है। बाकी तो शुरू करते हैं आज की क्लास। और इस प्रकार से अगर आपको कहीं पे भी मेरी पीडीएफ्स मिलती हैं, आप लोग तो खुद देखते हैं वीडियोस में, मैं कॉपी हार्ड कॉपी जो मेरे पास है उसे पढ़ा रहा हूँ। अगर आपको इस प्रकार से पीडीएफ्स कहीं मिलती हैं तो वहाँ तो उनको तुरंत मेरा वीडियो भेजिए, उनसे बताइए कि ये सर हैं और ये कॉपीज़ इनकी हैं, कॉलेज वाले अपनी तरी-, तरफ से नहीं दे रहे हैं। उसमें तो कॉलेज वाले अपना नाम कर रहे हैं, मतलब जहाँ भी मैं Smarter EveryDay लिखता हूँ नीचे पेज पे, वो उतना काट के भेज रहे हैं। स्टूडेंट्स ने मुझे भेजा है कि सर देखिए यहाँ पे आपने Smarter EveryDay लिखा था, वो इसमें से कटा हुआ है। तो बड़ा देख के भी ख़राब लगा कि यार कम से कम शेयर कर रहे हो तो हमारा नाम तो ना काटो नीचे से। आप अपनी वाहवाही के चक्कर में हमारा जो है उसमें जो हमारा नाम मैं नीचे मेंशन कर रहा हूँ वो भी आप काट रहे हो। ठीक है, इतना टाइम नहीं है कि मैं पीडीएफ पे सिक्योरिटी वगैरह लगाऊं या क्या करूं, तो कोई बात नहीं है, हमारे लिए भी गर्व की बात है कि हमसे हमारी से हमारी पीडीएफ आप लोग शेयर कर रहे हैं, लेकिन कम से कम नाम तो ना काटे नीचे, नाम पड़ा है हमारे चैनल का, पड़े रहने दो। अब मैं, अ, जो पीडीएफ शेयर करूँगा, जो मेरे पेड स्टूडेंट्स हैं उनको ऊपर भी आपका नाम लिखा मिलेगा Smarter EveryDay By s.p.singh, नीचे भी मिलेगा। अगर बीच में कहीं जगह मिलेगी मैं वहाँ, मैं वहाँ भी लिखूंगा Smarter EveryDay By s.p.singh, sorry for interrupt. Okay, sorry for interrupt तो मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि आप लोगों को अगर दिक्कत हो उसके लिए सॉरी। मैं लिखूंगा Smarter EveryDay By s.p.singh, ऊपर भी नीचे भी, और बीच में जगह मिलेगी वहाँ भी लिखेंगे। देखें कहाँ कहाँ से काटेंगे ये लोग। तो चलिए ठीक है, हर एक चीज़ को पॉजिटिव तरीके से सोचना चाहिए। तो my dear friends, आप लोग भी सकारात्मक रहिए और पॉजिटिव सोच बना करके चलिए। और हाँ, जो स्टूडेंट्स मुझे ये पूछ रहे हैं कंटिन्यू कि सर आपकी पीडीएफ्स लेने के बाद क्या इजी नोट्स खरीदने की आवश्यकता है, सर्वप्रथम मैं कहूँगा नहीं, क्योंकि my dear friends मैं कहीं से भी कोई भी कंटेंट छोड़ नहीं रहा हूँ। एक एक जो चैप्टर जैसा है उससे उसी तरीके से क्वेश्चन निकाल रहा हूँ। किसी चैप्टर में 25 क्वेश्चन निकाले जा रहे हैं, किसी में 30 हैं, किसी में 15 ही हैं, तो जो जैसा चैप्टर है उसी प्रकार से इसमें क्वेश्चन निकाल रहा हूँ। छोटा चैप्टर है या जो चैप्टर ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है उससे कम क्वेश्चंस बन रहे हैं। जो इंपॉर्टेंट चैप्टर है वहाँ से जिस तरीके से भी क्वेश्चन बन जा बन सकता है मैं पूरी तरीके से वहाँ से ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस देने का प्रयास कर रहा हूँ। रही बात बुक खरीदने की या जो नया बुक जो नई बुक आ रही है मार्केट में उसको खरीदने की, तो देखिए उसके लिए मैं ये कहूँगा कि अगर आप मेरे वीडियोस पढ़ने के बाद, मेरी पीडीएफ्स पढ़ने के बाद आपके पास एक्स्ट्रा टाइम बचता है तो आप अपना अपना इजी नोट्स जो खुद के पास है वो पढ़ सकते हैं, अपनी बुक पढ़ सकते हैं, ठीक है। अगर वो आपके पास नहीं है फिर आपके पास एक्स्ट्रा टाइम बच रहा है तो आप इजी नोट्स खरीद लीजिए। अगर टाइम बचता है तब, ये नहीं है कि पीडीएफ्स भी आपके पास हैं, आप उनको तो पढ़ नहीं पा रहे हो, टाइम नहीं है, इजी नोट्स भी ला के रख रहे हो तो उसको पढ़ नहीं पाओगे, रखा वो भी रहेगा, ठीक है। अगर आपके पास एक्स्ट्रा टाइम बच रहा है चार छः घंटे, आप समझ रहे हैं कि सर की वीडियोस मैंने पूरी तैयार कर ली है, सर की पीडीएफ्स मैंने पूरी तैयार कर ली हैं और अब जो है मैं फ्री हूँ, तो वहाँ पे आप खरीद सकते हैं अगर आपके पास एक्स्ट्रा टाइम है तब, ठीक है। बाकी कोई आवश्यकता नहीं है, मैं कंप्लीट कोर्स करा रहा हूँ। जो पेड स्टूडेंट्स हैं उनके पास फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन, उनचास पीडीएफ्स पहुँच चुकी हैं। पेपर फर्स्ट सेकंड कंप्लीट हो गया है, थर्ड के चार चैप्टर भेज दिए गए हैं और आज रात में दो तीन बजे तक थर्ड पेपर कंप्लीट हो जाएगा। कल मॉर्निंग से पेपर फोर्थ स्टार्ट हो जाएगा और अगले दिन यानी कि एक पेपर में चौबीस से छत्तीस घंटा लग रहा है कंप्लीट करने में, मैं कंटिन्यू लगा हूँ और ठीक है। तो आज रात में मैं दो बजे तक या उससे पहले आपको पेपर थर्ड कंप्लीट करा दूंगा। और अभी तक जो मेरे पेड स्टूडेंट्स हैं उनके पास 49 पीडीएफ पहुंची जा चुकी है। अगर किसी के पास कम है तो वो मैसेज डाल दे और बता दे कि सर ये ये पीडीएफ हमारे पास नहीं पहुंची है, पेपर वन के छः सब्जेक्ट छः चैप्टर छोड़ करके। तो चलिए शुरू करते हैं आज की बेहतरीन क्लास। और जहां भी आपको मेरे मेरी पीडीएफ्स मिले उनको कॉलेज वालों को भेजिए मेरा वीडियो, उनको दिखाइए कि सर ये सर हैं और ये पीडीएफ्स इनकी हैं और आप लोग कह रहे हैं कि हम भेज रहे हैं। सारे स्टूडेंट्स को बताइए कि ये सर पढ़ा रहे हैं, ये पीडीएफ इनकी है, ये तैयार कर रहे हैं, हार्डवर्क मैं कर रहा हूँ, वाहवाही कोई और ले रहा है, चलिए कोई बात नहीं है, ठीक है। और मैं अपना नाम दो तीन जगह दूंगा उसमें जो मेरी पीडीएफ आएगी, क्योंकि ये लोग मेरा नाम काट रहे हैं, नीचे से भी काट रहे हैं, ऊपर से भी काट रहे हैं, क्या करें, कोई बात नहीं है। सो my dear friends देखिए ट्वेंटी फोर नंबर चैप्टर है हमारा और ये पेपर वन ही चल रहा है। तो क्योंकि पीडीएफ बनाने में बहुत ज़्यादा बिजी हैं तो वीडियोस नहीं बना पा रहे हैं, टाइम बहुत लगता है वीडियो को क्रिएट करने में, उसको पूरा कंप्लीट करने में, आप तक पहुंचाने में। शिक्षा का निजीकरण एवं वाणिज्यीकरण, देखिए अच्छा चैप्टर है, बहुत बेहतरीन चैप्टर है। तो देखिए सन 1960 में ये मैंने बहुत अच्छी तरीके से समझाया है कि मैं तीन तीन लाइनों में चार चार पाँच पाँच क्वेश्चंस कंप्लीट कर रहा हूँ।
सन 1960 में पीटर एफ ड्रकर, कब? 1960 में, किसके द्वारा? पीटर एफ ड्रकर के द्वारा सर्वप्रथम यानी पहली बार अपनी पुस्तक the age of discontinuity में निजीकरण शब्द का प्रयोग किया गया था। निजीकरण शब्द का प्रयोग किसके द्वारा किया गया था? पीटर एफ ड्रकर द्वारा किया गया था। निजीकरण शब्द का प्रयोग कहाँ किया गया था? The age of discontri discontinuity book में। कब किया गया था? 1960 में। ठीक है, तो यहाँ तक तीन क्वेश्चंस आपके कंप्लीट हो जाते हैं। My dear friends, अगर आप पीडीएफ ले लेंगे तो उसमें क्या होगा कि आप एक बार नज़र डालेंगे, फटाफट फटाफट पढ़ते चले जाएंगे तो आपका पूरा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, ये आपके लिए बहुत प्लस पॉइंट रहेगा, आपको एग्जाम टाइम दिक्कत नहीं होगी पढ़ने में। एग्जाम से पहले एग्जाम से पहले हमारे पास बहुत कम टाइम होता है, मान लीजिए एक दिन का टाइम मिला, अब उसमें हम पूरा कोर्स थोड़ा कंप्लीट करेंगे, जो मेन मेन पॉइंट्स होते हैं उनको देखेंगे, तो उसमें क्या जो पीडीएफ है वो रामबाण सिद्ध होगी। उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में इकहत्तर सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यमों तथा, कब? उन्नीस सौ इक्यानवे और बानवे में इकहत्तर सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यमों और दो हज़ार नौ चार में एक सौ चार उद्यमों ने समझौता ज्ञापन प्रणाली यानी कि एमओयू पर हस्ताक्षर किए थे। अब यहाँ से क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि एमओयू क्या है, तो यह समझौता ज्ञापन प्रणाली है। फरवरी उन्नीस सौ बानवे में एक राष्ट्रीय नवीनीकरण कोष की स्थापना की गई। राष्ट्रीय नवीनीकरण कोष की स्थापना कब की गई? फरवरी उन्नीस सौ बानवे में। सरकार ने सार्वजनिक उद्यमों के शेयरों का विनिवेश करने के लिए रंगराजन समिति की नवंबर उन्नीस सौ बानवे में नियुक्ति की थी। My dear friends, जहां जहां मेरे वीडियो शेयर कर सकते हैं, आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ शेयर कीजिए। निजीकरण का तात्पर्य एक ऐसी प्रक्रिया से है जिसमें पूर्व में सरकार द्वारा संचालित या प्रतिबंधित संस्थाओं को किसी निजी उद्यमी अथवा संस्था को संचालन प्रबंधन के लिए हस्तांतरित कर दिया जाता है। भारत में अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे में प्राइवेट यूनिवर्सिटी बिल संसद में प्रवेश किया, पेश किया गया। ठीक है, संसद में संसद में प्राइवेट यूनिवर्सिटी बिल कब पेश किया गया? अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे में। The age of discontinuity नामक पुस्तक में प्राइवेटाइजेशन शब्द का प्रयोग किसने किया? पीटर एफ ड्रकर ने, ड्रूकर ने, पीटर एफ ड्रूकर ने। The age of discontinuity नामक पुस्तक में प्राइवेटाइजेशन प्राइवेटाइजेशन शब्द का प्रयोग किसने किया था? पीटर एफ ड्रूकर ने। अभी मैंने ऊपर भी पढ़ाया था।
भारत में प्राइवेट यूनिवर्सिटी बिल संसद में कब पेश किया गया? अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे में। निजी संस्थाएं कहाँ से मान्यता प्राप्त करती हैं? जो प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस होते हैं उनको माध्यमिक शिक्षा बोर्ड और निदेशालय से मान्यता मिलती है। निजीकरण का मूल मंत्र क्या है? निजीकरण का मूल मंत्र प्रतिस्पर्धा है। निजीकरण का मुख्य उद्देश्य क्या है? निजीकरण का मुख्य उद्देश्य मुनाफा होता है। उदारीकरण प्रक्रिया का प्रारंभ सन उन्नीस सौ इक्यानवे से हुआ। उच्च शिक्षा के प्रति सरकार की सोच का प्रकटीकरण राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी से हुआ था। परीक्षा पद्धति में सुधार, 25 नंबर चैप्टर, ये हमारा पेपर वन का लास्ट चैप्टर है मेरे अकॉर्डिंग, बाकी आपके छः चैप्टर बचते हैं वो कराएंगे। परीक्षा उतनी ही प्राचीन है जितना मानव का ज्ञान भंडार। परीक्षा के द्वारा शिक्षा प्रक्रिया की सफलता असफलता का आकलन किया जाता है। प्राचीन साहित्य में कागज पेंसिल परीक्षणों का उल्लेख नहीं मिलता है। कुओ ने लिखा है, किसने लिखा है? कुओ ने, कि सून नामक सम्राट ने अपने कर्मचारियों को उन्नति प्रदान करने के लिए लिखित परीक्षा देने की प्रथा चलाई थी। लिखित परीक्षा देने की प्रथा किसने चलाई थी? कुओ ने। सॉरी सॉरी ये तो कुओ ने लिखा है ऐसा, है ना। सम्राट ने, सून नामक सम्राट ने जो परीक्षा देने की प्रथा है इसको सून नामक सम्राट ने चलाई थी। यूरोपीय विश्वविद्यालयों में ने प्रारंभ से ही उपाधि प्रदान करने के लिए परीक्षाओं को आधार बनाया। जे एस राइस ने वस्तुनिष्ठ परीक्षाओं का विकास किया था। वस्तुनिष्ठ परीक्षाएं यानी कि जो ऑब्जेक्टिव एग्जाम आप देने जा रहे हैं, इसका विकास जे एस राइस ने किया था। अब उसको ढूंढो और पूछो कि भैया आपने ऐसा क्यों किया था, बताओ, आज हम लोग फंसे पड़े हैं। हमारी सबसे उत्तम परीक्षाएं तीन क्षमताओं की जांच करती हैं, पी वी जॉन के अनुसार, ऐसा पी वी जॉन कहते हैं। देखिए ये आपके सामने ये डेफिनेशन लिख के आ जाएगी, फिर वो पूछेंगे ऐसा किसने कहा, ऐसा पी वी जॉन ने कहा। हमारी सबसे उत्तम परीक्षाएं तीन क्षमताओं की जांच करती हैं, ऐसा कौन कहते हैं? चार ऑप्शन दे देंगे, उसमें आपको पी वी जॉन को टिक करना है। वर्तमान परीक्षाएं लिखित, बाह्य और निबंधात्मक होती हैं। जो आजकल की परीक्षाएं होती हैं वो लिखित हो सकती हैं, बाह्य हो सकती हैं, निबंधात्मक हो सकती हैं।
बहुत सारे मैसेज आने के कारण जो लोग कह रहे हैं सर वीडियो देखिए, वीडियो दीजिए, वीडियो दीजिए, मेरे भाई मैं बहुत बिजी हूँ, पीडीएफ्स कंप्लीट कर लूँ फिर कंटिन्यू वीडियोस दूंगा, काहे परेशान है विद्या, क्योंकि जो पेड स्टूडेंट्स हैं मेरा फ़र्ज है कि मैं पहले उनको पीडीएफ सारे पूरा कोर्स कंप्लीट कराऊँ उनका। पेड स्टूडेंट्स वाले जो मेरे पेड स्टूडेंट्स हैं बिल्कुल दुखी ना हो, परेशान ना हो, आपको कंटिन्यू पीडीएफ मिल रही है, पढ़ते रहें, मस्त तरीके से पढ़िए, कुछ भी नहीं छोड़ना है। और बाकी मैं हूँ। विद्यालय की विभिन्न परि-, विभिन्न कक्षाओं में पढ़ाए जाने वाले विभिन्न विषयों में अर्जित की गई योग्यता की जांच परीक्षा द्वारा की जाती है। विद्यालय की जो विभिन्न कक्षाएं हैं उनमें पढ़ाए जाने वाले विभिन्न विषय में अर्जित की गई योग्यता की जांच परीक्षा के द्वारा की जाती है। इसे ज्ञानार्जन परीक्षा या उपलब्धि परीक्षा कहा जाता है। परीक्षा विधि की दृष्टि से उपलब्धि परीक्षाओं को चार उप विभागों में विभक्त किया गया: मौखिक परीक्षा, क्रियात्मक परीक्षण, निबंधात्मक परीक्षण और वस्तुनिष्ठ परीक्षण। ये जो डेफिनेशंस हैं ये ऐसे ही आएंगी जैसे लिखा होगा, मापन नियमानुसार वस्तुओं या घटनाओं की संख्या प्रदान करता है, ऐसा कौन कहते हैं। चार ऑप्शन दिए होंगे, उसमें आपको कार्ल लिनजर को टिक करना है। टॉर्गसन व एडम्स के अनुसार किसी प्रक्रिया या वस्तु के महत्व का निर्धारण करना ही मूल्यांकन होता है। मापन कैसा है? मापन एकांगी होता है और मूल्यांकन बहुमुखी होता है। मापन कितनी मात्रा में है ज्ञात करने से संबंधित है। मूल्यांकन का संबंध इस कहाँ पहुंच गए? मूल्यांकन का संबंध इस प्रश्न के उत्तर देने से है, कितना अच्छा, कितना अच्छा, तो हम मूल्यांकन करेंगे कि इतना अच्छा, और मापन का मतलब है कि उसकी मात्रा बताएंगे कि वो चीज़ कितनी है। डब्ल्यू जे जी फ्रेंडली ने सन उन्नीस सौ तिरसठ में शैक्षिक क्षेत्र में मापन के कार्यों को तीन भागों में बांट दिया था: शैक्षिक कार्य, प्रशासनिक कार्य और निर्देशन कार्य। इसके बाद अच्छा, इसके बाद तो चैप्टर वन खत्म हो गया। अब हमारे सामने शुरू हो रहा है पेपर सेकंड। यहाँ से होता है पेपर सेकंड स्टार्ट आपका। पेपर वन के छः चैप्टर्स मैंने छोड़े हैं, ठीक है, वो छोड़ के मैंने गलती कर ली, मतलब बार-बार बताना पड़ता है, बहुत बड़ी गलती कर ली छोड़ के, वो छोड़ दिए हैं। बहुत जल्दी इनको कंप्लीट किया जाएगा। पचास बार बताने के बाद भी आप लोग मैसेज कर देते हो सर चैप्टर छः कब कंप्लीट हो रहे हैं।
सो, देखिए ये जो आप पीडीएफ देख रहे हैं, आपको लगता है सर ने ये इतना लिख दिया होगा, दस मिनट लगे होंगे। अरे my dear friends, कम से कम ये तो देखिए एक एक क्वेश्चन ढूंढना पड़ता है, एक एक लाइन पढ़नी पड़ती है तभी क्वेश्चन निकल करके आते हैं सामने। एक एक पीडीएफ में तीन तीन चार चार घंटा लग जाता है, दस दस मिनट लगते होते तो मैं कब तक का कोर्स कंप्लीट करा दिया होता, लेकिन नहीं, एक पीडीएफ में तीन चार घंटे लग जाते हैं और एक पूरा कंप्लीट करने में एक सब्जेक्ट को बारह से छत्तीस छत्तीस अड़तालीस घंटे लग रहे हैं। देखिए पाठ्यक्रम का आशय, मेरे जो ऑफलाइन बैचेस हैं आठ, वो भी बंद हैं आजकल। मैंने कह रखा है कि मैं बहुत ज़्यादा बिजी हूँ। पाठ्यक्रम का आशय प्रकृति, अवधारणा तथा मूल प्रच्छन्न पाठ्यक्रम, ये आपका फर्स्ट चैप्टर है, पेपर सेकंड शुरू हो गया है यहाँ से। ओके, बाकी ये जो है, ये जितने पेड स्टूडेंट्स हैं उनको तो बहुत पहले ही पहुंचाया जा चुका है सारा सारा मटेरियल जितना भी कंप्लीट है ये पूरा यहाँ तक कंप्लीट हुआ है। ये सारा मटेरियल जो पेड स्टूडेंट्स हैं उनको पहुंचाया जा चुका है। आप लोगों को देखो जल्दी कंप्लीट कराने की कोशिश करूँगा। शिक्षक शिक्षार्थी को किस आधार पर शिक्षा देता है? जो शिक्षक है वह शिक्षार्थी को पाठ्यक्रम के आधार पर शिक्षा देता है और वह जानता है कि शिक्षार्थी को क्या पढ़ना है और हमें क्या पढ़ाना है, पाठ्यक्रम यही तय करता है। शिक्षित व्यक्ति अशिक्षित व्यक्तियों से उतने ही श्रेष्ठ होते हैं जितने जीवित मृतकों से, अरस्तु ने ऐसा कहा है। ये लाइन दे देगा आपको और पूछेगा ऐसा किसने कहा है, तो ऐसा अरस्तु ने कहा है। पाठ्यक्रम शब्द आंग्ल भाषा के करिकुलम शब्द से बना हुआ है। इनको अच्छे से पढ़ के जाइएगा। आंग्ल भाषा का करिकुलम शब्द लैटिन भाषा के क्यूरेरे शब्द से बना हुआ है। जो आंग्ल भाषा का ये करिकुलम शब्द था, पाठ्यक्रम शब्द इस इससे बना पाठ्यक्रम और इससे बना ये करिकुलम, ठीक है, भाषा के क्यूरेरे से बना हुआ है, ये इससे बना, इससे, ठीक है, ये जो करिकुलम है वो क्यूरेरे से बना है। क्यूरेरे का अर्थ है दौड़ का मैदान। क्यूरेरे का अर्थ क्या है? दौड़ का मैदान। पाठ्यक्रम एक मार्ग है जिस पर चलकर बालक अपने शिक्षा प्राप्ति की लक्ष्य को प्राप्त करता है, पूर्ण करता है। शिक्षा एक दौड़ है जो पाठ्यक्रम के मार्ग पर दौड़ी जाती है। पाठ्यक्रम औपचारिक शिक्षा में शैक्षिक कार्यक्रम का एक संगठित ढांचा अथवा प्रारूप है। क्या, कब और कैसे पढ़ाया जाए यह पाठ्यक्रम व्यक्त करता है। क्या, कब और कैसे पढ़ाया जाए यह किसके द्वारा तय किया जाता है? आपके सामने चार ऑप्शन होंगे, उसमें आपको पाठ्यक्रम को टिक करना है। पाठ्यक्रम को मानव जाति के संपूर्ण ज्ञान तथा अनुभव का सार समझना चाहिए, ऐसा किसने कहा है? चार ऑप्शन में आपको फ्रोबेल को टिक करना है। शैक्षिक कार्यक्रम की रूपरेखा की संज्ञा पाठ्यक्रम को दी गई है। शैक्षिक कार्यक्रम की रूपरेखा की संज्ञा किसको दी गई है? पाठ्यक्रम को।
पाठ्यक्रम नहीं, पाठ्यक्रम संपूर्ण मानव जाति के ज्ञान और अनुभवों का प्रतिमान है। पाठ्यक्रम की प्रकृति गत्यात्मक, वैज्ञानिक, परिवर्तनशील, लोचक और व्यापक है। फिक्टे कहते हैं दर्शन ज्ञान का विज्ञान है। अरस्तु कहते हैं दर्शन एक ऐसा विज्ञान है जो परम तत्व के यथार्थ स्वरूप की जांच करता है। ओटावे कहते हैं शिक्षा एक सामाजिक प्रक्रिया है। प्रच्छन्न पाठ्यक्रम पाठ्यचर्या को किसी अध्यापक के बजाय विद्यालय द्वारा पढ़ाया जाता है। जो प्रच्छन्न पाठ्य, ऐसा कौन सा पाठ्यक्रम है जो अध्यापक के बजाय विद्यालय द्वारा पढ़ाया जाता है? चार ऑप्शन में आपको पाठ प्रच्छन्न पाठ्यक्रम को टिक करना है। प्रच्छन्न पाठ्यचर्या की अवधारणा को सबसे पहले सन उन्नीस सौ अड़सठ में फिलिप जैक्सन ने, किसने? फिलिप जैक्सन ने। कब? सन अठारह सौ अड़सठ में। कहाँ? ये आगे देखते हैं कहाँ दिया है, कहाँ नहीं दिया है। ने ये क्या लिखा? हाँ, अपनी पुस्तक, एक मिनट क्वेश्चन को दोबारा रीड करते हैं। प्रच्छन्न पाठ्यक्रम की जो अवधारणा है उसको सबसे पहले सन अठारह सौ अड़सठ में फिलिप जैक्सन ने, फिलिप जैक्सन ने अपनी यहाँ पे नंबर गलत पड़ गया है, अपनी पुस्तक लाइफ इन क्लासरूम में प्रयोग किया था। जस्ट अ मोमेंट प्लीज। अपनी पुस्तक लाइफ इन क्लासरूम में प्रयोग किया था। ट्वेंटी नंबर, पाठ्यवस्तु पाठ्यक्रम का केवल एक भाग है। पाठ्यक्रम शिक्षण प्रक्रिया का पूर्ण और अभिन्न अंग है। पाठ्यवस्तु का निर्माण शिक्षाविद करते हैं। पाठ्यक्रम का निर्माण अध्यापक स्वयं भी करता है। देखिए, जो पाठ्यवस्तु है इसका निर्माण शिक्षाविद करते हैं और पाठ्यक्रम क्रम का निर्माण अध्यापक करते हैं। पाठ्यवस्तु का क्षेत्र सीमित होता है, पाठ्यक्रम का क्षेत्र व्यापक होता है। कोर पाठ्यक्रम उस पाठ्यक्रम को कहते हैं जिसमें कुछ विषय तो अनिवार्य होते हैं और बाकी विषय ऐच्छिक होते हैं। कोर पाठ्यक्रम अमेरिका की देन है। कोर पाठ्यक्रम किसकी देन है? अमेरिका की। यह पाठ्यक्रम बाल केंद्रित होने के कारण पूर्णतया मनोवैज्ञानिक है। तो my dear friends, आज मैं इतना ही रखूँगा और अगर आप चाहें तो पीडीएफ ले सकते हैं, मुझे व्हाट्सअप करके इस नंबर पे डाल सकते हैं nine six two eight one eight two six four nine.
मैसेज करने के बाद थोड़ी देर वेट किया कीजिए, क्योंकि मैसेज हज़ारों लोगों का मैसेज आने के कारण मैसेज रिसीव नहीं हो पाता है। तो ये देखिए, उसका मैं प्रोसेस बता दूँ पीडीएफ का। अगर आप चाहते हैं पीडीएफ लेना तो आपको चारों पेपर की पीडीएफ मिलेगी, ठीक है। जो भी कॉस्ट आपको बताई जाएगी उसमें चारों पेपर की पीडीएफ मिलेगी। और अभी जितना कंप्लीट है वो आपको तुरंत भेजा जाएगा। 49 पीडीएफ्स कंप्लीट हैं, वो आपको तुरंत भेज दिया जाएगा। बाकी जैसे जैसे प्रिपेयर होता है वो ग्रुप में शेयर कर दिया जाता है, ठीक है। और जो भी आप पेमेंट करेंगे उसका माध्यम गूगल पे या फिर फ़ोन पे है। तो my dear friends, अगर आप चाहें तो इस पीडीएफ को ले सकते हैं, क्योंकि यह आपको एग्ज़ाम के टाइम रामबाण सिद्ध होगी। आप इसको एक एक नज़र डाल करके पढ़ सकते हैं, ठीक है। ये सारा कंप्लीट है, बहुत अच्छे तरीके से स्टूडेंट्स को पहुंचाया जा चुका है और स्टूडेंट्स बड़े ही मन तन और धन तो थोड़ा बहुत लगा ही है, पढ़ रहे हैं, ठीक है। और तो और कॉलेज, कई कॉलेज वालों ने परचेज करके अपने स्टूडेंट्स को प्रोवाइड करा रहे हैं। तो उन कॉलेज वालों को मेरा कोई बात नहीं, अच्छी बात है जो उन्होंने जो ऐसा कर रहे हैं तो, लेकिन कम से कम मेरा जो उसमें नाम लिखा हुआ है उसको कट ना करें। ये सारा कंप्लीट, ठीक है। तो और जहाँ भी मेरी पीडीएफ्स मिले आपको, कोई कॉलेज वाले आपको प्रोवाइड करा रहे हैं, तो उनको तुरंत मेरा वीडियो भेजिए उस ग्रुप में और डाल बता दीजिए कि ये जो पीडीएफ आई है ये इन सर ने, इन सर का, इन सर की मेहनत है, ये ये पढ़ाते हैं, ठीक है। उनको बता दीजिए इनका ये यूट्यूब चैनल है। जब आप लिंक भेज देंगे खुद ही जान जाएंगे। तो कम से कम इतना मतलब एक्सपर्ट, इतना स्मार्ट लोग हैं। पीडीएफ में भेजता हूँ, उसमें नीचे जो मेरा नाम मैं लिख देता हूँ Smarter EveryDay, कुछ पीडीएफ में लिखा हुआ है, कुछ में नहीं लिखा है, लेकिन अब मैं सब में लिखूंगा। देखिए मैंने यहाँ लिखा हुआ है कुछ में, मैं अभी आपको दिखा देता हूँ। पेपर थर्ड चल रहा है ये हमारा, इसमें मैं देखिए मैंने ऊपर भी लिखा हुआ है, ये देखिए ऊपर भी लिखा है Smarter EveryDay by S P Singh, और, और भी नीचे भी लिख रहा हूँ, ठीक है। जैसे यहाँ पे ऊपर भी Smarter EveryDay लिखा है, नीचे भी लिखा है, ऐसे भेज रहा हूँ। देखें भाई अब क्या करेंगे, ऊपर भी काटेंगे नीचे भी काटेंगे, कोई बात नहीं है। तो चलिए ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।